विशाल पांजे की वज़े से मन्राया लवकेश पर खत्रा एलिमिनेशन से बचनी के लिए पीसनी पड़ेगी चुकी बिग बॉस OTT 3 जैसे जैसे आगे बढ़ रहा है वैसे वैसे ये और धी एंट्रेस्टिंग होता जा रहा है इस सीजन मेरवान मिलिक से लेकर विशाल पांजे और लवकेश कटेर है जैसे कई फेमिस सोशल मीडिया स्टार्स अपना परसनालिटी ओर्डियन्स को इस शो की जरिये दिखा रहे है अनिलकपूर के इस विवादी फ्यॉयलिटी शो से दो हफ्तों में ही चौर कंटेस्टन्स का पत्ता साफ हो चुका है घर में टोटर सोला कंटेस्टन्स ने एंट्री लीज उचिन में से अब तक पाल मलिक, नीरजगोय, पॉलमिदास और मुनीशा खटवानी अलिमिनेट हो चुके है वहीं अब तीसे हफते एक बग फिर से नॉमिनेशन की तलवार धलवार ओपर लड़की है इस हबते जिस पर सबसे ज़ादा खटरा मंद्रा रहा है वो कंटेस्टन्स कोई और नहीं बल्की लब कटारिया है बिग बॉस की कुछ नियम कानून है जिनी तोटने वाला घर से अलिमिनेट हो या नहो लेकिन उस पर खटरा ज़रूर मंद्राने लगता है ऐसा ही कुछ हुआ है लगकेश कटारिया के साथ जहां उनी बिग बॉस में इस हबते घर से निकालने की धंकी दी है दरसल इस साल की गेम में 16 में से एक घरवाला बाहरवाला है जिसे ओडियन्स का फीड़बैक मिलता है बिग बॉस जुसे भी बाहरवाला बननी की पावर देते हैं उसे ये आगा करते हैं इस बात का पता किसी भी कंटेस्टन्स को नहीं लगना चाहिए सना सुल्टान और साई केतन के बाद ये पावर एलविश की खास दोस्त लव कटारिया को दी गई इन्वेस्टिगेशन टास्क में जहां कोई कंटेस्टन्स ये नहीं पता लगा सका कि बाहर वाला कौन है तो है लव कटारिया के खास दोस्त विशाल पांडे को युभनक लग गई है कि बाहर वाला कौन है लव भी उनसे ये बात चुपा नहीं सके जो सिनारासो कर बिग बॉस में अब उन्हें सीधा सीधा घर से बेगर हुने के लिए नॉमिनेज कर दिया है दखबरी ने अपने एक से अकाउंट पर एक वीडियो शेर किया जिसमें सभी घरवाले लिवी एलिया में बैठे हुए है इजरों बिग बॉस सबसे पूछते हैं कौन चाहता है कि लब घर से बाहर ना जाए उसके जवाब में दीपक चौरासिया, विशाल पांडिया और श्रिवानी के साथ सना मगूल भी अपना हाथ खड़ा करती है यह देख बिग बॉस उन्हें लब को बचाने का एक मौका देते हैं और यह टास्क देते हैं कि लब तब तक सुरक्षित रहेंगे जब तक घर में हाथ उठाने वाले कंटस्ट चक्की चुलाते रहें इसके बाद यह फैसला दर्शकों का होगा कि वो लब को बचाते हैं या फिर उन्हें शो से बाहर करते हैं फिलाल बिग बॉस ओटिटी और टीवी सीयल से जूवी लेटेस्ट अबडेट के लिए चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भुलिएगा